जय हिंद दोस्तों, मैं हूं major gaurav arya और आप देख रहे हैं MAJORLY RIGHT। अर्मिता गिरेवान वही ईरानियन लड़की 16 साल की जिसको मेट्रो में मार दिया था पुलिस ने। पुलिस ने इतना मारा वो बेचारी कोमा में चली गई और उसके साथ जो भी हुआ ये सब आप भली भांति परिचित हैं क्योंकि MAJORLY RIGHT पे हम पहले कवर कर चुके हैं और the chanakya dialogues Hindi और इंग्लिश में भी ये बात आपसे हम कर चुके हैं। अब लेटेस्ट खबर ये है कि जो भी उसके लिए आवाज़ उठा रहा है उसको अंदर कर रहे हैं, उसकी माँ को अंदर कर दिया। उसकी माँ ने यही पूछा कि मेरी बच्ची के साथ हुआ क्या, मेरी बच्ची कोमा में क्यों है, हुआ क्या। जाहिर सी बात है कोई भी माँ पूछेगी जो परेशान हो जाएगी। लेकिन अब यह बात चल रही है कि उसकी माँ को मीडिया से बात करने, सोशल मीडिया में कुछ डालने के लिए ये सब उन्होंने बैन कर दिया है। और उसकी माँ ने क्योंकि सवाल उठाया कि मेरी बच्ची के साथ क्या हुआ, उसकी माँ को पकड़ के जेल में डाल दिया। ये जो मुल्लाओं की रेजिम है ना ईरान में दोस्तों, मैं आपको बता रहा हूँ, ये एक अच्छे लोग ईरानियन जो हैं भले लोग हैं, प्रोग्रेसिव लोग हैं, उनको इन्होंने 1979 में यहाँ पर रेवोल्यूशन हुई थी और 1979 के बाद ईरान को इन्होंने बिल्कुल भट्टे में डाल दिया, इतना परेशान कर दिया लोगों को कि अब छोटी छोटी चीजों के लिए कोई भी आपको सड़क पर मार देता है। हिजाब नहीं पहना मारो, इतना मारो कि मर जाए कोई। मैं समझ सकता हूं कि इस्लामी मुल्क है, किसी ने हिजाब नहीं पहना, आपने फाइन लगा दिया, आपने बोला चलो 400-500 रुपए का फाइन लग गया, पर यह कहां का इंसाफ है कि 4-5 लोग मिलके, पुलिस वाले मिलके एक 16 साल की लड़की को इतना मारें इतना मारें कि वो कोमा में चली जाए, कुछ नहीं पता वो जिंदा रहेगी मर जाएगी। एक जवान जो जिंदगी है वो खत्म हो गई। ये है Islamic quote unquote republic of Iran दोस्तों। और यहां पे bharat में हिमायती हैं उसके, यहां पे हिमायती हैं, हिजाब होना चाहिए, हिजाब होना चाहिए। वहां पे जो औरतें हैं एक मुस्लिम मुल्क में, वो कह रही हैं कि जान चली जाए हम हिजाब नहीं पहनेंगे, हमारे सर काट दो हम हिजाब नहीं पहनेंगे। और यहां पे जो मुस्लिम लीडर्स हैं bharat में, वो उल्टी गंगा बहा रहे हैं। वो कह रहे हैं नहीं साहब इस्लाम में तो कहा गया, ऐसा इस्लाम में कुछ भी नहीं कहा, ये अपने मन से झूठी बातें कहते हैं अपने वोट बैंक के लिए। अगर कहा जाता इस्लाम में, अगर इस्लाम में फर्ज होता हिजाब पहनना, तो ईरान वाले क्या वो मुसलमान नहीं है? फिर वो क्यों हाथों में झंडे लेकर सड़कों पर निकले हुए हैं? ये सोचने वाली बात है दोस्तों।